ताजमहल के अंदर देवी देवताओं की तस्वीर को शौचालय के निकट लगाने पर चल रहे विवाद को एक बार फिर हवा दी गई है। दो दिन पूर्व बैकफुट पर आए उरई के कथित संत मत्स्येंद्र गोस्वामी ने सोमवार को ताजमहल पहुंचकर हंगामा कर दिया। पुलिस को पहले ही सूचना मिलने से उन्हें रोका गया और फिर बिना मोबाइल के ताजमहल का दीदार कराया गया। संत ने अपने साथ अभद्रता का भी आरोप लगाया है। सोमवार को एलआईयू के पास किसी संत द्वारा ताजमहल में हंगामा करने के लिए आने की सूचना मिली। इसके बाद ताजमहल के दोनों गेटों और सभी बैरियर पर पुलिस सतर्क हो गई। शाम को गुपचुप तरीके से आ रहे संत मत्स्येंद्र गोस्वामी को ताज सुरक्षा प्रभारी रीना चौहान ने रोक लिया। काफ़ी देर बातचीत के बाद संत को बिना मोबाइल के ताजमहल में प्रवेश दिया गया और उन्होंने ताजमहल की गैलरी में लगी तस्वीरों पर आपत्ति जताई। संत मत्स्येंद्र गोस्वामी ने पुलिस के साथ हॉट टॉक होने की बात कही। गैलरी में तस्वीरों को हटाने के लिए पुरातत्व विभाग ने उनसे दो दिन का समय मांगा है। कथित संत मत्स्येंद्र गोस्वामी ने दो दिन बाद पूरे देश के संतों के साथ ताजमहल पर लाकर धरना देने की चेतावनी दी है। आपको बता दें कि कथित संत दो वर्ष पहले तक कैटर्स का काम करते थे। इसके बाद कोरोना काल में वो खुद को संत घोषित कर प्रभु सेवा में लगने की बात कह चुके हैं। मत्स्येंद्र गोस्वामी द्वारा ताजमहल के अंदर फ़ोटो गैलरी में राधा कृष्ण की फ़ोटो शौचालय के पास लगी होने को लेकर विवाद शुरू किया था। इसके बाद उन्होंने 28 मई को ताजमहल में आर आमरण अनशन का अल्टीमेटम दिया था। 28 मई को कथित संत ने पुरातत्व विभाग द्वारा उन्हें वीडियो कॉल कर तस्वीरें हटाने की बात का हवाला देते हुए अनशन का कार्यक्रम निरस्त किए जाने की बात कही गई। आपको बता दें, मत्स्येंद्र गोस्वामी को जगत गुरु परमहंस आचार्य का शिष्य बताया जा रहा है। आज के हंगामे से पहले उनके द्वारा साध्वी प्राची और जगत गुरु से मुलाकात की जानकारी फेसबुक के माध्यम से सामने आई है। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की।